तो ये एक chapter CARBON AND ITS COMPOUNDS, जो कि चैप्टर 4 है, ऑब्वियसली टेंथ क्लास की बात कर रहा हूँ मैं, वो स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप जब आते हो ना चैप्टर में, तो आप हमेशा ये ज़रूर मन में आता होगा, जैसे मेरे तो आता था कि कार्बन के बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, बाकी किसी के बारे में क्यों नहीं पढ़ रहे हैं, oxygen and its compounds, hydrogen and its compounds क्यों नहीं पढ़ रहे हैं। कार्बन के बारे में हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि कार्बन में कुछ खास बात होती है जो बाकियों से अलग होती है। सबसे पहली बात तो ये है कि कार्बन एक ऐसा एलिमेंट है जो हर जगह है, आप कह सकते हो हर जगह है, ठीक है ना। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे ये जो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है मैं उसे, अ, हाईलाइट कर देता हूँ, और जो इंपॉर्टेंट होगा मैं उसे अंडरलाइन करूँगा। आप मेरे अगर वीडियोस देखते हो तो आपको पता होगा कि किस तरह से वो होती हैं। तो ये जो है ना, यहाँ पर food, clothes, medicine, books, many other things that you listed are all based on this versatile element carbon. कोई भी चीज़, फूड, क्लोथ्स, मेडिसिन, बुक्स, कुछ भी चीज़, मैक्सिमम चीज़ें जो आप यूज़ करते हो, जो आपके आसपास है, उनमें कार्बन होता है, ठीक है। कोई भी चीज़ जिंदा है तो उसके अंदर कार्बन है, क्लियर है, सीधी बात। ज़्यादातर जो maximum all living structures are carbon based. अब देखो यहाँ पर the earth crust has only 0.02% carbon in the form of minerals, ठीक है, और एटमॉस्फेयर में 0.03% ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है, इतने ही फॉर्म में कार्बन है। तो आप समझ सकते हो यूटिलाइजेशन तो बहुत है पर अमाउंट काफ़ी कम है, ठीक है। इस चैप्टर में हम ये जानने वाले हैं कि भाई आखिर क्या खास बात है कार्बन में और क्यों हम इसके बारे में इतना पढ़ रहे हैं और वो किस तरह से इतना इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है, ठीक है। सबसे पहली बात जो इसमें इंपॉर्टेंट है वो ये है कि bonding in carbon. Okay, what type of bonding is there in carbon. आप लोग एक चीज़ तो जानते होंगे कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, वैलेंसी के बारे में जानते होगे, नहीं जानते होगे तो जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो और इसके पहले वाले चैप्टर्स में आप लोगों ने आयनिक बॉन्ड का प्रॉपर्टीज़ पढ़ा है, राइट। ओके, चलो, तो अब हम ये देखते हैं कि आ, अच्छा, आप लोग ये जानते हो अगर ना कि आयनिक बॉन्ड के प्रॉपर्टीज़ क्या है, तो आप ये जानते हो कि ionic bonds are quite means they have high melting point, high boiling point, ठीक है, ये ज़्यादा होते हैं उनका। बट कार्बन के कंपाउंड्स को अगर आप देखो, यहाँ पर कुछ कार्बन के कंपाउंड्स दिए गए हैं ना, एसिटिक एसिड है, क्लोरोफॉर्म, इथानॉल, मीथेन, कार्बन के जो कंपाउंड्स हैं, इनको देखो तो इनका बॉइलिंग पॉइंट देख रहे हो, इनका मेल्टिंग पॉइंट देख रहे हो, जो कि कम है। मैं केल्विन दिखा रहा हूँ आपको, डिग्री सेल्सियस नहीं है, केल्विन है, ये बहुत ही कम है कंपेयर करें उनसे तो। तो इससे हमें ये पता चलता है कि forces of attraction between the molecules are not very strong, they are not strong, right. Okay, and these compounds are non conductors of electricity, means they don't have any free ions. तो सीधी सी बात है, अ, ये जो बॉन्डिंग है ये कहीं ना कहीं, कहीं से भी आयनिक बॉन्ड तो नहीं लग रहा है हमको, करेक्ट। तो ये क्या है एग्जैक्टली, यहाँ से हम देख लेते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी की भाषा को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसलिए मैं एनसीईआरटी के ही लैंग्वेज से चल रहा हूँ। अगर आप देखो तो कार्बन में चार, इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को मेरे ख्याल से आप लोगों को आता होगा, 2 और 4, यानी 2 एंड 4, बिकॉज तो एटॉमिक नंबर इज 6, 2 एंड 4, सो 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कार्बन में होने चाहिए, ठीक है। अगर मैं कार्बन में 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स बना देता हूँ पर भैया इसको स्टेबल होने के लिए तो या तो और चार इलेक्ट्रॉन चाहिए, या तो ये और चार इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता है। या अगर ये चार इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है तो इसका डीप्लेट कंप्लीट हो जाता है। ये रहा इसका डीप्लेट, समझ में आ रही है बात ना, ये रहा इसका डीप्लेट, ये कंप्लीट हो जाता है। और अगर मैं, अगर ये चार इलेक्ट्रॉन और ले लेता है तो इसका एक ऑक्टेट कंप्लीट हो जाता है, राइट, टू एट हो जाता है। ये वही चीज़ यहाँ मेंशन किया गया, लूज, लूज कर सकता है, गेन कर सकता है, पर ये दोनों ही मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि अगर ये गेन करेगा ना तो न्यूक्लियस के लिए सिक्स प्रोटॉन्स को होल्ड करना, ठीक है, टेन इलेक्ट्रॉन्स में बड़ा दिक्कत हो जाएगा, परेशानी हो जाएगी, नहीं हो पाएगा। और अगर इसको रिमूव करने को बोला जाए कि भैया आप चार इलेक्ट्रॉन रिमूव कर दीजिए और आप खुद एक कैटायन बन जाइए, ठीक है ना, अपने अंदर से नेगेटिविटी दूर करिए, इलेक्ट्रॉन्स को भगाइए और कैटायन बन जाइए, तो, तो लूज़ करना इलेक्ट्रॉन भी कोई एक बहुत ही क्लेवर डिसीजन नहीं होगा कार्बन के लिए। तो कार्बन क्या करता है, वो बीच का रास्ता निकालता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, वो हमेशा शेयर करने की कोशिश करता है, no either means no receiving electrons neither donating electrons, share करने के पॉलिसी में वो चलता है, ठीक है। तो इसलिए वो कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म करता है, करेक्ट, ठीक है। ये बात आपको तो यहाँ तक तो क्लियर हो गई होगी आपको, ओके। नाउ तो सबसे सिंपल, अ, जो बॉन्ड है कार्बन का जो बनता है वो, वो हम एक बार यहाँ देख लेते हैं। अगर यहाँ दिया हो तो अच्छी बात है, हाँ यहाँ पर दिया हुआ है, देखो ये जो है ना हाइड्रोजन, इसका एक इलेक्ट्रॉन है, जस्ट यस, इसका एक इलेक्ट्रॉन, ये हाइड्रोजन, इसका एक इलेक्ट्रॉन है। तो चीज़ें क्या हो रही है यहाँ पर, जस्ट सेकंड मैं इसे थोड़ा सा सेट कर लूँ, हाँ ये ठीक है, चलो बढ़िया। तो यहाँ बेसिकली क्या हो रहा है कि हाइड्रोजन के पास तो एक ही इलेक्ट्रॉन है ना, यहाँ, यहाँ देख रहे हो, और हाइड्रोजन क्या करते हैं आपस में जब इलेक्-, जब बॉन्ड बनाएंगे तो क्या डोनेट करेंगे और क्या रिसीव करेंगे, भाई है ही एक, तो वो क्या करते हैं अपना शेयर कर लेते हैं। तो देखो रहे हो शेयर किया हुआ, इसे हम कहते हैं एच टू मॉलिक्यूल, करेक्ट। तो इसी तरह से कार्बन का भी हम फॉर्मेशंस जो है वो देखेंगे। जैसे हाँ आप ये देख लो, चलो फिलहाल मैं इसके बारे में कुछ बता देता हूँ, उसके बाद हम एग्जांपल्स को अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। So the simplest molecule formed in this manner, in this manner is of that of hydrogen, जो कि मैंने आप लोगों को अभी बताया, ठीक है। तो दो हाइड्रोजन एटम्स अपने इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करते हैं और एक मॉलिक्यूल बनाते हैं H two. So H two is a molecule. कोई भी आपसे पूछे एच टू क्या है तो वो ये मत बोल देना कि H two is a atom, H two is an atom, it's an it's a molecule, right. तो इस तरह के बेसिक चीज़ जो है आपको पता होना चाहिए केमिस्ट्री अगर आप पढ़ रहे हो तो, क्योंकि लोग क्वेश्चंस करते हैं, आप आगे जाओगे किसी कॉलेज में जाओगे वहाँ आपसे क्वेश्चन करेंगे, तो उस टाइम पे आप अपने स्कूल, अपने टीचर्स और अपने पेरेंट्स का नाम खराब नहीं करना चाहते, राइट। तो ये सब बेसिक एजुकेशन में अगर आपको बेसिक साइंस पढ़ रहे हो तो ये सब चीज़ों का पता तो ऑब्वियसली होना ही चाहिए। चलो अब आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं ये रहा ऑक्सीजन किस तरह से बॉन्ड फॉर्म करता है, करेक्ट। और भी एग्जांपल्स हैं, आप उसे पढ़ सकते हो, हम्म, तो कोई खास इसमें आइडिया एक ही है, अलग-अलग एग्जांपल्स में उसे समझाया गया है, करेक्ट है।
तो a single covalent bond is also represented by a line between two atoms, correct. तो मैं जब मैंने आपको ऑलरेडी कहा था क्लास स्टार्ट करने से पहले कि जिस चीज़ को मैं अंडरलाइन करूँगा वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको प्लीज़ कृपया करके ध्यान दीजिएगा, अदरवाइज़ क्या होगा एग्जाम में आप इंपॉर्टेंट चीज़ें मिस कर देंगे, ठीक है। मैं आपके लिए भले के लिए बोल रहा हूँ, करेक्ट। तो आपको इतना चीज़ तो पता है, मैं भी श्योर हूँ कि वैलेंसी और वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स दो अलग अलग चीज़ें होती हैं। जैसे atomic number of chlorine is 17, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, इसकी वैलेंसी क्या होगी, क्या हो सकती है? तो आप भी मुझे जो जानता होगा भाई वो तो हंस रहा होगा, बोलता होगा सर क्या ये सब बेवकूफ़ों वाले सवाल कर रहे हैं आप, ठीक है। जैसे ये रहा, हम्म, जैसे क्लोरीन है तो क्लोरीन का हमारा जो है वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया 2 8 एंड 7, क्योंकि ये होता है 17, राइट, 17। पर वैलेंसी क्या होगा, क्योंकि इसे एक इलेक्ट्रॉन लेना है ना, जो लेन देन होता है ना, जो ट्रांजैक्शंस होते हैं इलेक्ट्रॉन्स के लेना देना, उसे ही वैलेंसी कहते हैं। तो इसे एक इलेक्ट्रॉन लेना है तो इसकी वैलेंसी होगी 1, करेक्ट। इसकी वैलेंसी क्या है, इसकी वैलेंसी है 1, करेक्ट। चलो आगे बढ़े। तो इसी तरह से आप यहाँ पर देख रहे हो, ये मैंने ऑलरेडी बताया कि जो सिंगल बॉन्ड फॉर्म हो रहा है हाइड्रोजन का, वो एक हम सिंगल लाइन से भी, अ, हाइड्रोजन के बॉन्ड को बता सकते हैं जब एक इलेक्ट्रॉन के पेयर जो हैं वो एक्सचेंज होते हैं या शेयर होते हैं, सिंपली एक्सचेंज नहीं कह सकते हम इसमें, सॉरी। नाउ ऑक्सीजन के केस में क्या होता है, ये पढ़ सकते हो आप, पढ़ने के लिए कोई खास इसमें चीज़ नहीं है जो मैं बता रहा हूँ वो लिखा हुआ है, तो आप इसको रीड कर सकते हो। It is all about reading each and every line and at last choosing what is important and, uh, just remembering it, that's all. हो गया पढ़ाई, बहुत ही आसान है। तो ऑक्सीजन के कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये रहे 6 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर जो होता है वो 6 होता है। अगर आपको इसका सॉरी एटॉमिक नंबर जो होता है इसका 8 होता है, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स इसके 6 होंगे, 2 6 इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। तो ये क्या करेगा, ये अपने दो इलेक्ट्रॉन्स को दूसरे ऑक्सीजन के दो इलेक्ट्रॉन्स के साथ शेयर करेगा, जिससे कि इसका ऑक्टेट यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है और इसका ऑक्टेट यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। ये दोनों खुश, हम खुश, आप खुश, चलो बढ़िया। तो ये इस तरह से बनाता है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल। पर डिफरेंस क्या है इसका हाइड्रोजन मॉलिक्यूल से कि यहाँ पर डबल बॉन्ड बन रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर टोटल दो पेयर हैं वो शेयर हो रहे हैं, राइट, एक सिंगल पेयर नहीं हो रहा। तो यहाँ पर दो स्टिक आपको लगाना होगा, यानी इस तरह से ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड बन रहा है, राइट। ये चीज़ आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से मतलब ध्यान देना है इसको, ठीक है, ठीक है। अब क्या ट्रिपल बॉन्ड भी होता है, खुद देख लो। नाइट्रोजन का जो एटॉमिक नंबर होता है, अगर आप लोगों को याद हो तब तो बहुत ही अच्छी बात है, वो होता है 2 7, करेक्ट। देखो मैं भी मिस्टेक कर दे रहा हूँ यार, वो होता है 2 5, क्योंकि नाइट्रोजन का खुद ही एटॉमिक नंबर 7 होता है, राइट। तो यहाँ पर देख रहे हो 5 इलेक्ट्रॉन। अब ये कैसे बॉन्ड बनाएगा, ये 3 पेयर को शेयर कर रहा है, यानी ये नाइट्रोजन अपने 3 इलेक्ट्रॉन को और वो ना ये वाला नाइट्रोजन जो है वो अपने 3 इलेक्ट्रॉन को, आपस में ये अपने तीन तीन इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर रहे हैं, जिससे कि ऑटोमेटिकली आप यहाँ पर देख सकते हो कि एक ट्रिपल बॉन्ड फॉर्म हो रहा है। तब जाके ये स्टेबल होते हैं, इनका ऑक्टेट कंप्लीट होता है, आप काउंट कर सकते हो, इसके 6 यहाँ 2, इसके 6 इलेक्ट्रॉन्स और यहाँ 2, इसके ऑक्टेट इस तरह से कंप्लीट हो रहे हैं, करेक्ट। तो ये ट्रिपल बॉन्ड है, समझ में आ रही है बात।
क्लियर हो रहा है? चलो बढ़िया। तो एक मॉलिक्यूल है, यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है एक तरह से कि एक मॉलिक्यूल है अमोनिया का जिसका फॉर्मूला है एन एच थ्री, क्या आप उसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बना सकते हो? मॉलिक्यूल का बना सकते हो? चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। अमोनिया का चलो बनाते हैं। अमोनिया में क्या होता है, सबसे पहले तो एन होगा, ठीक है, और एन के कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, पाँच होते हैं, राइट। तो मैं इस तरह से बनाता हूँ, एक दो तीन चार पाँच, ठीक। अब देखो नाइट्रोजन के पाँच हो गए, पर अब मेरे पास क्या है, अब मेरे पास है हाइड्रोजन, ठीक है। अब मेरे पास आया हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के कितने हाइड्रोजन इसको लगेंगे ताकि इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो। ये हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन हो गया, ये हाइड्रोजन आ गया अपने एक इलेक्ट्रॉन के साथ, यहाँ एक हाइड्रोजन आ गया अपने एक इलेक्ट्रॉन के साथ, यहाँ एक हाइड्रोजन आ गया भाई अपने एक इलेक्ट्रॉन के साथ। तो आप देखोगे तो इस नाइट्रोजन का पूरा ऑक्टेट कंप्लीट हो चुका है और इन हाइड्रोजन्स के भी ऑक्टेट नहीं कहेंगे, ड्यूप्लेट्स कंप्लीट हो चुके हैं। क्लियरली विजिबल है आपको? थोड़ा सा मेरे राइटिंग को थोड़ा सा माफ़ कर देना भाई, क्योंकि मैं उतने बेटर तरीके से नहीं लिखा हूँ इसमें। तो इसमें आप देख सकते हो कि इसके जो है वो सभी के ऑक्टेट और duplets, respective octets and duplets complete है। या मैं इसको थोड़ी सी और बेटर तरीके से करने की कोशिश करता हूँ, जस्ट अ सेकंड, क्योंकि बहुत ही अजीब दिख रहा है, राइट। तो इस तरह का मैं बना देता हूँ। यस, ये रहा मेरा nitrogen with five electrons obviously. So this one, this one here, this one here, and now hydrogen comes with each electron. ये इसके लिए, ये इसके लिए, और इस हाइड्रोजन का यहाँ पर। तो आप देख सकते हो रेस्पेक्टिव ऑक्टेट्स एंड ड्यूप्लेट्स सबके कंप्लीट हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ मीथेन के ऊपर एक लुक लेते हैं, देखते हैं, क्योंकि मीथेन जो है वो वाइडली यूज़ होता है, ठीक है। Methane is widely used as a fuel in major component of biogas and compressed natural gas CNG में। तो मीथेन किस चीज़ से बनता है और मीथेन का क्या हिसाब किताब है, कैसे उसके इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर हम बनाएंगे, वो हम देखते हैं आगे, ठीक है। अगर यहाँ नहीं दिया हुआ तो मैं आपको यहाँ बता देता हूँ मीथेन के केस में क्या होना चाहिए। देखो सी अगेन, कार्बन के कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, चार होते हैं, राइट। मैं वैलेंस की बात कर रहा हूँ, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स चार होते हैं। अब क्या होगा, इसमें चार हाइड्रोजन भी तो आएंगे ना, इसमें चार हाइड्रोजन भी तो आएंगे ना, अपना अपना इलेक्ट्रॉन लेते हुए, करेक्ट। तो ये जो चार हाइड्रोजन आए, इससे इसका फॉर्मूला बन जाता है सी एच फोर, और इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर तो आप देख ही रहे हो किस तरह से बन रहे हैं। राइट, ये सीधी बात है कि ये कोवेलेंट बॉन्ड है और ऑर्गेनिक कंपाउंड है, किस तरह से ये बना आप देख रहे हो, इसका फॉर्मूला भी आप जान गए, ठीक है। और यहाँ तक कि आप इसका यूज़ भी जान चुके हो।
ना हाँ, और अगर एग्जाम में आ जाए, मैंने ऑलरेडी वैसे इस चैप्टर में बताया हुआ है कि कोवेलेंट बॉन्ड की प्रॉपर्टीज़ क्या है, तो आप बोलोगे low melting point, boiling point, ionic bond से बिल्कुल अपोजिट होते हैं इसके, ठीक है। और ये इलेक्ट्रॉनिक, ये एक गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नहीं होता, right, good conductor of electricity ionic bond होते हैं, ये नहीं होता, clear. As it is already given here, electrons are shared between atoms and no charged particles are formed. Such covalent compounds, they are generally poor conductors of electricity. So you can write they are poor conductors of electricity. Yes, this is important. Don't write that no conductor of electricity, very poor, poor conductor of electricity. ये रहा मीथेन का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर जो मैं आप लोगों को बता रहा था। देखो कार्बन के ना कई सारे एलोट्रोप्स होते हैं, जिस तरह से एक इंसान के कई रूप होते हैं ना, कभी तुम अच्छे बन जाते हो, कभी बुरे बन जाते हो, ठीक है, कभी पढ़ाई बहुत अच्छे से करते हो, कभी पढ़ाई जो है वो करते ही नहीं हो। तो वैसे ही कार्बन्स के भी अलग-अलग रूप हैं। कार्बन ही जो है वो डायमंड बनता है, कार्बन ही ग्रेफाइट बनता है, कार्बन ही बकमिंस्टर फुलरिन बनता है, ये एक तरह का रूप है कार्बन का, इसको फुलरिन कहते हैं, ठीक है। तो ये इसमें बहुत ज़्यादा, ये बहुत ही रिसेंट है, इसमें बहुत ज़्यादा अभी तो जानकारी लोगों के पास नहीं है, बट हाँ ये फुलरिन भी आपको याद रखना चाहिए। मतलब जानकारी है, कहने की बात यह है कि बहुत आए दिन देखने वाली चीज़ नहीं है, ठीक है, करेक्ट। तो ये आप ऐसे चाहते हो रीड करना तो रीड कर सकते हो, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें से डिटेल क्वेश्चन तुम्हारे बोर्ड एग्जाम्स में आने वाला है, करेक्ट। तो डायमंड हो गए C sixty and graphite commonly use होते हैं, यहाँ देख रहे हो ऑर्नामेंट्स में यूज़ हुआ हुआ है, ये ग्रेफाइट आप पेंसिल से लिखते हो और ये फुलरिन है, ठीक है। ज़्यादातर ये फार्मास्यूटिकल यूजेस में होते हैं, मेडिसिन के पर्पज़ में यूज़ होते हैं। So yes, that's all for this one. What would be the electron dot structure of carbon dioxide which has the formula CO two? तो ये तो आपको करना चाहिए, ठीक है। What would be the electron dot structure of a molecule of sulphur which is made up of eight atoms of sulphur? Hint भी दे दिया यहाँ पर, the eight atoms of sulphur are joined together in form of a ring. चलो भाई बढ़िया है बात है ये। What would be the electron dot structure of carbon dioxide which has the formula C O two? Structure of carbon dioxide which has the formula of C O two, ठीक है। इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, तो मैं आप लोगों को ये बताता हूँ। इसे देखिए ध्यान से कैसे बनेगा ये। जैसे ये है हमारा कार्बन, इसके चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, राइट, क्योंकि आप इसका जानते हो ना एटॉमिक नंबर और वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, तो इसे हमने बना दिया इस तरह से, ठीक है, चार इलेक्ट्रॉन्स। अब आ गए हमारे ऑक्सीजन जो है, और आप जानते होंगे कि ऑक्सीजन का कितना होता है, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है सिक्स, ये सब आपको याद होना चाहिए, राइट। तो उसे आप बनाओगे इस तरह से, ओके। ये रहा ऑक्सीजन का छः इलेक्ट्रॉन, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो अब अगर आप देखोगे ना तो ये ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट है, कार्बन का ऑक्टेट कंप्लीट है, फिर यहाँ ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट है। ये हो गया। बात समझ में आई आप लोगों को कि किस तरह से oxygen electron dot structure of carbon dioxide जिसका फॉर्मूला सी ओ टू है वो किस तरह से बनेगा। ऑब्वियसली ये थोड़ा सा देखने में बड़ा ऑड लग रहा है आपको, फ्री हैंड से बनाया गया है, बट यू यू अब जान गए। चलो, तो हमने ये ये चीज़ तो हमने कर लिया। सेकंड क्वेश्चन आप लोग करोगे तो भी डाउट है तो आप मुझसे पूछोगे। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन भी काफ़ी ईजी है, ऑलरेडी हिंट भी गिवन है उसमें कि एट एटम्स ऑफ सल्फर होते हैं, वो join together, they join together in the form of a ring. तो आपको अकॉर्डिंगली इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है उस पर्टिकुलर कंपाउंड का। ठीक है, अब देखो कार्बन इतना स्पेशल क्यों है, या कार्बन के बारे में दो चीज़ें बहुत ज़्यादा फेमस हैं। वो ये है कि कार्बन का एक बहुत ही यूनिक एबिलिटी है कि वो बॉन्ड बनाता है, किसके साथ बनाता है और कैसे बनाता है वो मैं अभी आपको बताऊंगा। करेक्ट, ये देखो, आ, ये सही रहेगा। Carbon has the unique ability to form bonds with other atoms of carbon, giving rise to large molecules obviously, क्योंकि, क्योंकि वो शेयर करता है, कोवालेंट बॉन्ड्स बनाता है, शेयर करता है, तो वो दूसरे कार्बन एटम्स के साथ अपना बॉन्डिंग बनाकर कई सारे चेन्स बनाता है, राइट। तो पहला यूनिक एबिलिटी तो ये हुआ कि कार्बन जो है लार्ज मॉलिक्यूल्स फॉर्म करता है दूसरे कार्बन्स के साथ, इसे हम कहते हैं कैटेनेशन। जो इंपॉर्टेंट है मैं उसे रेड लाइन से अंडरलाइन कर रहा हूँ, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है पूरे एग्जाम्स के लिए। ठीक है, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होगा उसे मैं हाईलाइट करूँगा। ठीक है, मेरे आगे प्रीवियस क्लासेस अगर आप लोगों ने देखा तो आप जानते होंगे। नाउ तो इसमें क्या होगा कि कार्बन जब लॉन्ग चेन्स बनाएगा ना दूसरे कार्बन के साथ, तो आइदर वो सिंगल बॉन्ड में लिंक होंगे, डबल बॉन्ड में लिंक होंगे या ट्रिपल बॉन्ड में लिंक होंगे। ठीक है, ये जो चीज़ें मैं अभी आपको बता रहा हूँ ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो इसको ध्यान से समझिएगा। और जो सिंगल बॉन्ड में लिंक्ड होते हैं उन्हें सैचुरेटेड कंपाउंड्स कहा जाता है, जो डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड में लिंक होते हैं उन्हें अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स कहा जाता है। क्लियर, करेक्ट। और किसी दूसरे एलिमेंट में ये कैटेनेशन की प्रॉपर्टी नहीं है, not as up to means not up to the mark, बात समझ रहे हो ना, उतना नहीं जितना कार्बन में है, करेक्ट। अब दूसरी प्रॉपर्टी क्या है इसकी, दूसरा है, मैं ऑलरेडी ये चीज़ अब यहाँ पर डिस्कस कर चुका था कि कार्बन की वैलेंसी फोर है। ठीक है, compounds of carbon are formed with oxygen, hydrogen, nitrogen, sulfur, chlorine, many other elements giving rise to compounds with specific properties. It is capable of bonding with four other atoms of carbon or atoms of some other monovalent elements. Now what is monovalent, can you tell me? Monovalency का मतलब क्या होता है? मोनोवैलेंसी का मतलब ये होता है वो सारी चीज़ें जिसमें, जिसका, इसको एग्जैक्ट एक्सप्लेन हम ऐसे कर सकते हैं कि मोनोवैलेंसी का मतलब ये होता है तो कोई कन्फ्यूज़न तो इसमें है नहीं, बट फिर भी इसको समझना बहुत ज़रूरी है। मोनो का मतलब तो होता है वन, ठीक है, और वैलेंसी का मतलब क्या होता है, जिसकी वैलेंसी वन हो, तो मोनो वैलेंसी यानी वो एलिमेंट्स जिनकी वैलेंसी वन हो। कार्बन उनके साथ कंपाउंड्स बनाता है, साथ ही साथ मेरे हिसाब से कार्बन तो बहुत सारी ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनके साथ कंपाउंड बनाता है, और यहाँ जो एलिमेंट्स हाईलाइटेड होकर लिखे हुए हैं oxygen, hydrogen, nitrogen, sulphur, chlorine, इन सब के साथ तो बनाता ही है, मतलब क्वाइट एफिनिटी उसकी थोड़ी ज़्यादा है, ठीक है ना, वो बहुत ही आसानी से बॉन्ड्स बनाते हैं। ओके राइट, ये तो क्लियर है। Now bonds that carbon forms with most, most other elements are very strong, making this compound stable. ठीक है,
तो आप लोगों ने जाना कि सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन क्या होता है। एल्केन का आप लोगों ने जनरल फार्मूला भी जाना, राइट, जनरल फार्मूला करेक्ट। तो अब अगर मैं बात करता हूँ सैचुरेटेड नहीं अनसैचुरेटेड का, ठीक है, यहाँ हम डायरेक्टली बुक को ही फॉलो करते हैं। तो यहाँ मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि किस तरह से स्ट्रक्चर ऑफ इथीन बनता है। देखो ये जो है formula and structure saturated compounds of carbon, आप जानते हो
जनरल फार्मूला मैंने अभी आपको बताया था अल्केन का C N H two N plus two. तो यहाँ पर अगर आप वो जनरल फार्मूला पुट करो तो मीथेन का एग्जैक्ट सेम आता है सी एच फोर, करेक्ट, ठीक है ना, क्योंकि C N H two N plus two है, तो क्लियरली इसकी बात है कि अगर सी वन होगा तो एच क्या होगा, two into one two plus two that is four. Ethane C two H six, अगर आप सी की जगह टू पुट करते हो तो क्लियरली यहाँ पर two into two four plus two that is six होगा। और स्ट्रक्चर ध्यान देते जाना भाई, ठीक है, सबके सब स्ट्रक्चर को ध्यान देते जाओगे। C H four C two H six किस तरह से सेट हो रहा है। देखो मैं कॉमन सी चीज़ बताता हूँ जो मैंने अपने स्कूल टाइम में फॉलो किया था। हमेशा ये ध्यान देना कि एक सी के चारों तरफ ना, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, मान लो इसे कि ये ट्रिक भी है, तो सी के चारों तरफ ना हमेशा चार बॉन्ड होने चाहिए। ये चार बॉन्ड मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि चार, ये स्टिक का मतलब आठ इलेक्ट्रॉन्स, ऑक्टेट कंप्लीट करना, तो वो हमेशा ध्यान देना, अदरवाइज मिस्टेक होगा। अगर वो सिंगल बॉन्ड है तो जैसे भी चार होने चाहिए, ठीक है। अगर वो डबल बॉन्ड है तो यहाँ अगर दो दे दिए तो बस दो जगह और ये दे दूँ तो चार तो होंगे ना। मेरी बात को समझ पा रहे हो? आगे अभी अभी और अच्छे से समझ पाओगे, ठीक है। देखो ये propane, butane, pentane, hexane, number of carbons के ऊपर इनका नाम होता है। तीन कार्बन है तो प्रोपेन होगा, चार कार्बन है तो ब्यूटेन होगा। एच का जो नंबर है वो तो इस बात पे डिसाइड करेगा ना कि ये सैचुरेटेड है कि अनसैचुरेटेड है, ठीक है। पर आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि भाई मेरा कार्बन थ्री है तो मेरा नाम प्रोपेन होना चाहिए। सीधी सी बात है कि अगर कार्बन थ्री है तो प्रोपीन भी होना चाहिए और कार्बन थ्री है तो प्रोपाइन भी होना चाहिए, पर वो डिपेंड करता है कि एच क्या होगा, फिर एच का फिक्स नहीं होता, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर को आप मार्क कर सकते हो। फिर आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़, कार्बन स्केलेटन बनाने का तरीका क्या होता है कि सिर्फ आप कार्बन को अगर मार्क करके बनाते हो तो कि सिर्फ इतने कार्बन हैं, ठीक है। पर अगर आप पूरा कंप्लीट हाइड्रोजन के साथ बना रहे हो, यानी कि आप पूरा होल एटम का बना रहे हो ना, ठीक है। तो अगर कहीं पर क्वेश्चन में आए कि सिर्फ कार्बन स्केलेटन बनाओ तो पूरा एटम बनाने की ज़रूरत आप लोगों को नहीं है, ठीक है। जैसे यहाँ पर, यहाँ पर देखो कार्बन का एक पॉसिबिलिटी तो ये है, चार कार्बन इस तरह से होंगे लीनियर पूरा, और दूसरा पॉसिबिलिटी ये है कि इस तरह का चेन बनाएंगे, क्योंकि कार्बन के अंदर एक प्रॉपर्टी है ना, मैं ही आप लोगों को बताया था कैटेनेशन, उस चीज़ से कि वो चेन बनाता है। उसके बाद अगर आपको कंप्लीट बोल दे कि कंप्लीट मॉलिक्यूल बनाओ, ठीक है, तो आप कैसे बनाओगे? बस आपको फिल ही तो करना है, फिल ही तो करना है। कैसे फिल करना है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। कैसे फिल करेंगे देखो, कार्बन, चार कार्बन अगर मैंने बना दिया तो मैंने ही आपसे कहा था कि हर कार्बन का चार होना चाहिए। इसमें देखो तीन जगह खाली था, मैंने तीन दे दिया। इसका देखो दो ही खाली है, दो दो, इसका भी दो ही है, इसका भी तीन है, क्योंकि चार कंप्लीट करना है ना हमको। उसके बाद बचे हुए जगहों पे बस एच को फिल कर दो। और ये पूरे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हर जगह सिर्फ ये, मतलब कि ये चीज़ काम आता है, ये यही एक ट्रिक है, ठीक है। देखो बन के तैयार हो गया आपका स्ट्रक्चर, ठीक है। ठीक वैसे ही आप इसमें भी तो सेम चीज़ ही करोगे। कार्बन कहीं भी हो, कैसा भी हो, कोई भी चेन में हो, आपको तो उसको एच कंप्लीट करना है ना, दैट्स ऑल। ओके, नाउ अब सिर्फ क्या स्ट्रेट और ब्रांच्ड कार्बन ही होते हैं क्या? नहीं, साइक्लिक भी होते हैं, रिंग फॉर्म में भी होते हैं। जैसे यहाँ पर है ना साइक्लोहेक्सीन, हेक्सेन तो है, छः कार्बन तो है, पर वो छः कार्बन जो है वो गोल में है, यानी कि रिंग फॉर्म में है। तो इसमें क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसमें भी तो हाइड्रोजन को अपने आप ही फील कर सकते हो। ये साइक्लोहेक्सीन है, फार्मूला चेंज नहीं होगा, ये हमेशा याद रखना, फार्मूला कभी चेंज नहीं होता अगर केमिकल का नाम सेम है तो। साइक्लोहेक्सेन चाहे वो लीनियर हो, चाहे वो ब्रांच्ड हो, चाहे वो रिंग हो, फार्मूला सेम रहने वाला है, क्योंकि वो हेक्सेन है, C N H two N plus two, इसलिए तो मैंने उसे जनरल फार्मूला कहा था ना, करेक्ट। बात समझ में आ गई है सभी को। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आगे क्या दिया गया है। हाँ, can you draw the electron dot structure for cyclohexane? Draw कर सकते हो?
अब देखो, क्या हर साइक्लोहेक्सेन जो है वो सैचुरेटेड होगा? नहीं, सैचुरेटेड तो होगा, पर क्या हर सैचुरेट, हर साइक्लोहेक्सेन क्या सैचुरेटेड ही होगा? ऐसा ज़रूरी नहीं है। कितने सारे साइक्लोन स्ट्रक्चर्स होंगे, साइक्लोहेक्सेन, सॉरी साइक्लोहेक्सेन होंगे जो अनसैचुरेटेड भी होंगे, ठीक है। तो उसका एक एग्जांपल यहाँ पे दिया गया है बेंजीन। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को समझाया था कि जब भी वो सैचुरेटेड हो, अनसैचुरेटेड हो, कार्बन अब क्या है कि ये सिक्स है, साइक्लोहेक्सेन है, हेक्स है, हेक्स है मतलब ये सिक्स ही होगा, पर नंबर ऑफ हाइड्रोजन चेंज हो जाते हैं जब वो सैचुरेटेड या अनसैचुरेटेड होता है। तो इसके पहले यहाँ काउंट कर सकते हो कितने सारे हाइड्रोजन है। यहाँ पर देखो तो कई सारे हाइड्रोजन हैं, ठीक है, पर मैं इसको अगर अनसैचुरेटेड कर दिया तो हाइड्रोजन हो गए सिर्फ सिक्स। तो बेंजीन का स्ट्रक्चर होता है C six H six, correct. तो इसका बनाने का, इसको बनाने का एक बहुत ही सिंपल तरीका है, मेरे टीचर्स ने भी मुझे ये सिखाया था। आप साइकिल कार्बन को इस तरह से, इस तरह के अरेंजमेंट में बनाइए, सिंपल सी बात है, as a ring shape, okay. और अल्टरनेट जगहों पे डबल बॉन्ड दीजिए, अल्टरनेट जगहों पे डबल बॉन्ड दीजिए। अल्टरनेट में डबल बॉन्ड देने के बाद, ठीक है, सभी में उनके चार, हमको चार, चार बॉन्ड कंप्लीट करना है ना, तो यहाँ पर कार्बन में एक हाइड्रोजन, यहाँ कार्बन में एक हाइड्रोजन, कार्बन में एक हाइड्रोजन, कार्बन में एक हाइड्रोजन, कार्बन में एक हाइड्रोजन। कहने का ये मतलब है सभी कार्बन में एक एक हाइड्रोजन दे दो, आपका बेंजीन का स्ट्रक्चर बन जाएगा। मेरा बनाया हुआ तो काफ़ी थोड़ा गंदा लग रहा है, ठीक है, <laughs> क्योंकि मैंने उसको इस यहाँ पर बनाया हुआ है इसलिए, तो आप समझ चुके होगे मेरे ख्याल से मेरी बात को। ओके करेक्ट। तो ये तो क्लियर बात है, मैंने भी आप लोगों को समझाया कि जिसमें सिंगल बॉन्ड होगा वो हाइड्रोकार्बन जो होते हैं वो सैचुरेटेड होते हैं, जिनमें सिंगल बॉन्ड नहीं होता जैसे कि अल्कीन और अल्काइन, उसमें वो अनसैचुरेटेड होते हैं, ठीक है। चलो, क्या सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन ही होंगे फिर कार्बोहाइड् सॉरी का, का, कार्बन एंड हाइड्रोजन ही होंगे क्या सिर्फ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में? नहीं, कई बार क्या होता है कि कार्बन का बड़ा ही फ्रेंडली नेचर है, वो क्या करता है कि वो कईयों से दोस्ती कर लेता है, तो वो जो बाकी जिनसे वो दोस्ती कर रहा है वो हाइड्रोजन को रिप्लेस कर जाते हैं और उसके साथ बॉन्ड बना लेते हैं, ठीक है। तो जो लोग कार्बन, जो लोग हाइड्रोजन को रिप्लेस करते हैं उनको हेटेरो एटम कहा जाता है, समझ गए, मैं इसलिए मैंने इसे अंडरलाइन किया। और इन हेटेरो एटम्स को हम फंक्शनल ग्रुप कहते हैं क्योंकि इनका एक पर्टिकुलर बिहेवियर होता है, नेचर होता है, या तो हम ये भी कह सकते हैं कि इनका एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी होता है, स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होता है। These heteroatoms and the group containing, uh, the confer specific properties to the compounds, uh, and the group con containing these confer specific properties to the compound. For example, in a particular compound, if I added a functional, a functional group in it, then the whole property of the compound will change due to that functional group. That's why. Okay, correct. So I have already told you that they are known as functional groups. Okay, so no problem in that. I think how they are attached to carbon and all that we'll see further. But यहाँ पर आप लोग ये देख सकते हो कि जब क्लोरीन, ब्रोमीन ये ऐड होते हैं तो इनको हेलो ग्रुप कहा जाता है, ठीक है, हेलो अल्केन कह सकते हो आप। तो इसको हम क्लोरो ब्रोमो इस तरह के नाम से जानेंगे, ठीक है, क्लोरो ब्रोमो इस तरह के नामों से, ठीक है। अल्कोहल रहेगा तो ओ एच सफिक्स ऐड होगा, नॉट एग्जैक्टली सफिक्स, मतलब कि ओ एच ऐड होगा in that particular compound. Aldehyde रहेगा तो सी एच ओ। देख ले, ये ध्यान देना कि ये किस तरह से बनाया गया है, ठीक है, स्ट्रक्चर बहुत ज़रूरी है। कीटोन अगर ऐड होगा तो वो C O and carboxylic acid, then C O O H. So these are the general formulas of some functional groups along with their structure. So you have to
Mark both formulas as well as the structure. Now let's come to
homologous series. ये होमोलोगस सीरीज क्या है? होमोलोगस सीरीज का मतलब ये होता है कि अगर आपके पास दो कार्बन एटम्स हैं सी एच थ्री और या इस तरह से नहीं, दूसरे तरीके से समझो, मान लेते हैं कि हमारे पास जनरल फॉर्मूला जो है वो है C N H two N plus two. उस हिसाब से सी टू क्या होना चाहिए? सी टू होना चाहिए एच टू टू द four plus two that six. तो सी थ्री क्या होना चाहिए? सी थ्री होना चाहिए एच थ्री टू या सिक्स प्लस टू एट। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है? एक कार्बन का डिफरेंस है, दो हाइड्रोजन का डिफरेंस है, यही तो है ना। एक कार्बन इसमें से ये ज़्यादा है और दो हाइड्रोजन ज़्यादा है, तो डिफरेंस क्या आ रहा है? सी एच टू आ रहा है। यानी हर अल्केन में जब आप डिफरेंस निकालना चाहोगे तो वो सी एच टू ही आएगा, चाहे वो कार्बन टू वाले में लो, या फिर मैं ये कह सकता हूँ इसे कि आप लोग इथेन प्रोपेन में लो, या प्रोपेन और ब्यूटेन में लो, या ब्यूटेन और पेंटेन में लो, डिफरेंस सेम आने वाला है, करेक्ट। तो इसे आप लोग घर पे भी चेक कर सकते हो खुद, डिफरेंस सभी का सेम आएगा।
समझ में आ रही है बात? इसी चीज़ को यहाँ पर लिखा हुआ है। So the general formula is also written here that I think I have already mentioned you about the general formula that C N H two N, C N H two N plus two and C N H two N minus two. Okay, और इसमें ज़्यादा आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। नोमेनक्लेचर भी काफ़ी
एक अजीब सा टॉपिक।
अजीब तो नहीं कह सकता, पर बहुत ही लीस्ट कंसर्न का टॉपिक है, क्योंकि नोमेनक्लेचर में आपको यहाँ पर सिखाएंगे ये सब, ये बोलेंगे कि if the name like this, if the name of the functional group is to be given a suffix and suffix of functional group begins with vowel, then the name of carbon chain is modified by deleting the final. ये सब कौन याद रखेगा? ठीक है, ये सब कौन याद रखेगा? ये सबको याद करने की ज़रूरत ही नहीं है। सीधी सी बात यह है कि आप लोग यहाँ आ जाओगे और यहाँ पे आप लोग देख लोगे कि यहाँ पर किस तरह से सफिक्स को यूज़ किया जा रहा है, काम ख़त्म हो गया। हेलो एल्केन का मतलब यहाँ पर क्या है, अगर आपके ग्रुप में यानी ये कार्बन में क्लोरो लगा हुआ है और आप काउंट कर लो ना कार्बन कितना है, one two three, three carbons are there and there is one chloro in it, chloropropane, क्योंकि आप ये भी तो देख रहे हो कि ये पूरे का पूरा सिंगल बॉन्ड है, तो क्लोरोप्रोपेन। अगर आप देख रहे हो यहाँ पर अल्कोहल है, यहाँ ओ एल लगा हुआ है, नॉट ओ एल, पहले ही मैं आपको, मैं मैंने पहले ही बता दिया, सॉरी। <laughs> तो अगर आप देख रहे हो ये अल्कोहल लगा हुआ है, इसमें alcohol in the sense what, यहाँ पर ओ एच लगा हुआ है, मैंने बताया था ना ओ एच स्ट्रक्चर आपको याद करना है, फॉर्मूला आपको याद करना है along with the way it's written. तो ओ एच लगा हुआ है, तीन कार्बन है, ऑब्वियसली सिंगल बॉन्ड है, तो प्रोपानॉल, ठीक है। क्यों? क्योंकि अल्कोहल में सफिक्स लगेगा ऑल, तो ये तो आपको याद हो जाएंगे ना, उसके लिए इतना रूल क्यों याद करने जाओगे तुम, ठीक है। एल्डिहाइड में क्या करेंगे हम, आल लगाएंगे, आल यहाँ पर तीन है देखो, तो ये प्रोपानाल। अब बोलोगे सर एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, यहाँ ध्यान देना, इस ये जो फंक्शनल ग्रुप अपने साथ कार्बन लेकर आता है ना, जो फंक्शनल ग्रुप अपने साथ कार्बन लेकर आता है उसको भी इंक्लूड करते हैं हम टोटल कार्बन काउंट में, अदरवाइज यहाँ कन्फ्यूजन हो जाएगा। तुम बोलोगे सर वो सी एच ओ एल्डिहाइड का तो अपना एक कार्बन है, पर मैं तो प्रोपानॉल, प्रोपानाल बनाना है तो तीन कार्बन लाऊंगा ना, उसको मिला के तो चार हो जाएंगे। तो ऐसा नहीं है, उसको भी इंक्लूड करना पड़ेगा, तब जाके ही कन्फ्यूज़न क्लियर होगा, अदरवाइज ये एग्जाम में जाके दिक्कत करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखो कीटोन में ओ एन ई, प्रोपानोन, क्योंकि आपने यहाँ पर कीटोन का ग्रुप लगाया, फंक्शनल ग्रुप सी ओ।
ध्यान देना किस तरह से बनाया गया है, क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है, क्वेश्चन कह रहा हूँ सॉरी, ध्यान देना क्योंकि वो इसके पहले जो हम ग्रुप मेंशन किए हैं ना फंक्शनल ग्रुप, उसमें लिखा हुआ है उसका स्ट्रक्चर बना के, करेक्ट। चलो सही है, यहाँ तक कोई डाउट नहीं।
कार्बोक्सिलिक एसिड का भी आप देख रहे हो same C O H, propanoic acid यहाँ पे करते हैं ओइक एसिड, तो प्रोपानोइक एसिड। अल्कीन है तो ई एन ई होता है, ये मैंने पहले ही बताया, प्रोपीन।
अल्काइन है तो आई वाई एन ई होगा प्रोपाइन। यहाँ पर देख रहे हो ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड है तो कार्बन के फोर बॉन्डिंग हमको कम फोर स्टिक कार्बन के चारों ओर लगाना है, उसको कंप्लीट करना है। ये ट्रिक मान के कर लो इसको, पता चला यहाँ पे तुम कार्बन लगाने लगे, यहाँ मत लगाना कार्बन के, यहाँ यहाँ पे ऑलरेडी कार्बन के आसपास चार उनके जो बॉन्ड हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। चलो इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप वीडियो को दोबारा से देख सकते हो। ओके ओके
होते हैं ना, वो एक बड़ा ही मतलब कि हम कह सकते हैं उसको येलो फ्लेम कह सकते हो, रेड फ्लेम कह सकते हो, ऑरेंज फ्लेम कह सकते हो, ठीक है, जो कि ऑब्वियसली क्लीन या ब्लू फ्लेम तो नहीं होगा, उस तरह के फ्लेम को फॉर्म करते हैं। दिक्कत उनका ये होता है कि वो बड़ा ही उनमें ना एक सूटी मटेरियल आता है। सूटी समझते हो, ये स्कूटी नहीं है, ठीक है, ये सूटी है। सूटी का मतलब ये होता है जो जैसे हम किसी दिए के ऊपर कोई मेटल प्लेट रख दें तो उसके ऊपर के काला काला जम जाता है ना कार्बन की तरफ, ठीक है, उसे हम सूट कहते हैं। Okay, so that's so this results in a sooty deposit on metal plate. तो अभी आप अपने घर के गैस के बर्नर में या घर पे अगर आप देखो कि आपके बर्तन के नीचे काला काला जम रहा है सूट, सीधी सी बात है कि आपके जो गैस स्टोव है उसको प्रॉपर ऑक्सीजन सप्लाई नहीं मिल रहा, क्योंकि जब हम ऑक्सीजन सप्लाई कम करते हैं तो ऑब्वियसली सूट बनना शुरू हो जाता है। ये इवन सैचुरेटेड के साथ भी ऐसा होता है, अगर आप सैचुरेटेड को भी ऑक्सीजन सप्लाई के में नहीं जलाओगे, बर्न करोगे, उसमें भी सूट बनेगा, ठीक है। यहाँ दिया हुआ है वैसे, limiting supply of air results in incomplete combustion of even saturated hydrocarbons giving a sooty sooty flame, sorry, okay. तो आप उस चीज़ को पढ़ सकते हो, ओके। ये मैंने जो भी बताया वो ऑलरेडी मेंशन्ड है कि bottom of cooking vessels black and हो रहे हैं तो एयर ब्लॉक, एयर होल्स ब्लॉक। अब देखो ये क्या है, जो फ्यूल्स होते हैं ना कोल और पेट्रोलियम के बने हुए, उनमें नाइट्रोजन और सल्फर होता है। तो आप जितना भी चाहो, ठीक है, पर उनसे वो जब ऑक्सीडाइज होते हैं ना तो उनसे पॉल्यूटेंट्स तो निकलता है, चाहे कितना भी क्लीन फ्लेम हो, थोड़ा बहुत पॉल्यूटेंट्स तो उनसे निकलता ही है, और वही थोड़ा बहुत जो है वो मेजर पॉल्यूटेंट्स बन जाते हैं बाद में आगे जाके हमारे इन्वायरमेंट के लिए, ठीक है। चलो अब हम आगे बढ़ें और डायरेक्टली हम आते हैं ऑक्सीडेशन पे, क्योंकि ये चैप्टर हमारा जो रहता है क्लास वो पूरी तरह से एग्जामिनेशन बेस्ड रहता है, तो जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है हम वो पढ़ेंगे, ठीक है। आप चाहो तो नॉलेज के लिए ये सब पढ़ सकते हो। Why do substances burn with और विदाउट अ फ्लेम, ओके, सीधी बात है, इसको समझ सकते हो तुम कि किस तरह से बनता है, क्योंकि that particular substance is the only reason that why it will burn with, with or without a flame. If the nature of the substance is like that, if it is made up of saturated hydrocarbons, then obviously it will burn without flame, right? Or clean flame, I can say, not without flame exactly. And if it is made up of unsaturated hydrocarbon, then obviously it will burn with red or yellow flames, and sometimes it may be sooty, smoky, right? Right, I hope you understood. Okay, now, okay, so now we'll move to that oxidation part. Okay,
सो, वैसे तो आप ऑक्सीडेशन के बारे में जानते हो कि ऑक्सीडेशन होता क्या है, और अभी हम, हमने, हमने ये जाना कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को कैसे ऑक्सीडाइज करेंगे। सीधा उसको बर्न कर दो, ऑक्सीजन के पास कंबशन कर दो, ओके। तो ऑक्सीडेशन से क्या हम कुछ कार्बन, कार्बन और कंपाउंड्स में या फिर हम क्या कह सकते हैं हाइड्रोकार्बन्स में और भी कुछ कर सकते हैं क्या? यस, हम अल्कोहल को कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर सकते हैं by oxidising them. This is a reaction for it, one of the most important reactions of this chapter. So I'll, I'll tell you all to just read this reaction. ये, ये इस तरह से नहीं हो रहा, इसे मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ कि इस रिएक्शन को ज़रूर ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ठीक है। C S three C S two O H clearly ये इथेनॉल है। इथेनॉल को जब हम अल्कलाइन के एम एन ओ फोर और या ये या है, ठीक है ना, दोनों को नहीं लेना है, या तो अल्कलाइन के एम एन ओ फोर लो, पोटाशियम क्या है ये कंपाउंड का नाम कोई बता सकता है? पोटाशियम परमैंगनेट, ओके। देखो आप लोगों को कोई भी इशू अगर होता हो, क्लास के बीच में कोई भी डाउट होता हो, तो आप लोग क्या करोगे कि जब क्लास एंड हो जाता है हमारा, हमारा वीडियो जब आ जाता है उसके बाद आप लोग उसको कमेंट में लिख सकते हो। आप लोग मुझे टेलीग्राम में भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है, प्रॉपर चैनल से मेरे, करेक्ट। सो ये अल्कलाइन के एम एन ओ फोर है पोटाशियम परमैंगनेट, ओके, और acidified K two C R two O seven, ये क्या है? पोटाशियम डाइक्रोमेट, ठीक है। ये हेल्प करते हैं to oxidise alcohol into carboxylic acid. ये इथेनॉल है, इथेनॉल कन-, अ, कन्वर्ट होता है, ऑक्सीडाइज होता है और फॉर्म करता है इथेनॉइक एसिड। क्लियर, समझ में आ गई बात आप लोगों को, ठीक है। तो इसीलिए इन्हें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहा जाता है। आप बोलोगे सर किसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहा जाता है? ये जो मैंने भी नाम बताया अल्कलाइन के एम एन ओ फोर और acidified, acidified K two C R two O seven, potassium dichromate. Di क्यों? दो क्रोमियम है ना सी आर, इसलिए। तो ये सब कॉमन सेंस की बात है, आप लोगों को हर बार रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है। आप केमिकल का नाम देख के भी, फॉर्मूला देख के भी उसका आप लोग नाम जो है वो कॉमन नेम जो है ना वो पता कर सकते हो। तो बड़ा ही सिंपल सी बात है। क्लियर? चलो अब आगे बढ़ते हैं, एडिशन रिएक्शन में आते हैं, जहाँ पर अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स को हम सेचुरेटेड बना सकते हैं, ठीक है, करेक्ट। देखो ये यूज़ क्या है इसका, ठीक है। The reaction is commonly used in the hydrogenation of vegetable oils using a nickel catalyst, ठीक है, क्योंकि वेजिटेबल ऑयल्स के पास तो अनसेचुरेटेड कार्बन्स बहुत सारे होते हैं ना, और animal fats have saturated carbon, तो एनिमल फैट्स में बनाने के लिए, इसको कन्वर्ट करने के लिए इसका एडिशन रिएक्शन किया जाता है। ओके, जस्ट अ सेकेंड, अरे ये तो गड़बड़ हो गया, चलो कोई बात नहीं। यस, तो इसमें हम क्या करते क्या है, जैसे आप लोग ये देख रहे हो ना, ये, ये जो हमारा है ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, इसको हम निकल कैटलिस्ट के प्रेजेंस में हाइड्रोजन के सप्लाई में जब इसमें एडिशन रिएक्शन करते हैं तो ये सैचुरेटेड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। और आप लोग देखिए कि कई सारे एडवर्टीजमेंट्स में भी आप लोग देखोगे कि vegetable oils are healthy oils, ठीक है, क्योंकि एनिमल फैट्स में क्या होते हैं, सैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं जो कि हमारा हेल्थ के लिए हार्मफुल है। तो oils containing unsaturated fatty acids should be chosen for cooking, ये आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए, ठीक है, क्लियर। Now what is a substitution reaction, ये मैं आप लोगों को बताता हूँ कि सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्या होता है। तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स को जब हम सनलाइट के प्रेजेंस में क्लोरीन के साथ रिएक्ट करते हैं तो ये क्या होता है, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं कि एक एटम की जगह हम क्लोरीन दे दे रहे हैं ना, या हम ये कह सकते हैं कि क्लोरीन को वहाँ पर ऐड कर दे रहे हैं। तो हमारे पास अगर दो क्लोरीन है तो एक क्लोरीन जो है वो जाकर सी एच थ्री के साथ लग जाता है और एक क्लोरीन जो है वो एक हाइड्रोजन जो यहाँ से निकला उसके साथ लग जाता है। इस तरह से आप समझ सकते हो, इस तरह से आप रिएक्शंस को समझ सकते हो। Okay, so it is a substitution reaction, okay, because obviously one type of atom is taking the place of another one, that's why a number of products are usually formed with the higher homologous of alkenes. तो इस तरह से हम अल्कीन से कई सारी दूसरी चीज़ें बना सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर बन रहा है क्या, क्लोरोमीथेन और एच सी एल, ठीक। अब ये क्लोरोब्रोमो मैं क्यों बोल रहा हूँ, ये हमने होमोलोगस सीरीज जब डिस्कस किया था तो उसमें मैंने आप लोगों को बताया था, राइट। तो आप वीडियो को थोड़ा बैक करके देख सकते हो उस चीज़ को। जस्ट वो सिंपल फॉर्मूला है, किस तरह से उसका स्ट्रक्चर बनता है वो भी आपको ध्यान देना है, राइट साइड में बनाया हुआ है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Why is the conversion of ethanol to ethanoic acid and oxidation reaction? Ethanol से इथानोइक एसिड बनने के रिएक्शन को ऑक्सीडेशन रिएक्शन क्यों बोला जाता है? देख लो भाई, यहाँ पर इसको ऑक्सीडेशन रिएक्शन इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ C H three C O O H हो रहा है। अगर आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखो तो यहाँ पर एक ऑक्सीजन जो है ना वो ऐड हो रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ ऑक्सीजन ऐड हो रहा है तो सीधी सी बात है ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगा, काम खत्म। A mixture of oxygen and ethyne is burned for welding. Can you tell why a mixture of ethyne and air is not used? बता सकते हो कि इथाइन को एयर के साथ हम यूज़ क्यों नहीं कर सकते हैं? देखो, इथाइन को एयर के साथ हम यूज़ इसलिए नहीं कर सकते हैं क्योंकि इथाइन जो होता है वो अनसेचुरेटेड होता है, और एयर के साथ अगर हम यूज़ करेंगे तो अनसेचुरेटेड वैसे ही जब ऑक्सीजन के साथ बर्न होता है तो वो बड़ा ही सूटी और बड़ा ही गंदा फ्लेम निकालता है। तो अगर हम उसको ऑक्सीजन के साथ नहीं करके एयर, एयर में तो ऑलरेडी बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ है ना, उनके साथ अगर हम रिएक्ट करेंगे तो और मतलब कि उसका क्वालिटी डिजास्ट, मैंने sorry I am lacking words for this, पर उसका क्वालिटी जो है वो बहुत ही ज़्यादा घटिया हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा और आपका वेल्डिंग ही अच्छे तरीके से नहीं हो पाएगा।
डिस्कस करने वाला है कुछ इंपॉर्टेंट CARBON COMPOUNDS, ठीक है, जैसे इथानॉल एंड इथानोइक एसिड के बारे में। तो सबसे पहले आ जाते हैं इथानॉल के बारे में। इसके लास्ट का नाम जो है वो देखकर आपको अपने आप ही क्लियर हो गया होगा कि ये एक अल्कोहल है। देखो ओ एल है सफिक्स, ऑब्वियसली ये एक अल्कोहल है, ठीक है। और यहाँ पर लिखा भी है ethanol is commonly called alcohol and is active ingredient of all alcoholic drinks. जो भी अल्कोहलिक ड्रिंक्स हैं उनका एक्टिव इंग्रेडिएंट यही है। यहाँ तक कि आप जो डिओड्रेंट यूज़ करते हो ना उसमें भी अल्को-, ये अल्कोहल यूज़ होता है, ओके। तो ये मेडिसिन में भी यूज़ होते हैं बहुत ज़्यादा, टिंचर आयोडीन के नाम पे। कफ सिरप्स में तो यूज़ होते हैं ऑब्वियसली, जस्ट अ सेकेंड, यस, हाँ, कफ सिरप में तो यूज़ होते ही हैं ऑब्वियसली। पहले जो कफ सिरप्स आते थे वो काफ़ी ड्राउजी कर देते थे लोगों को, ठीक है। पी लोगे एक बार कफ सिरप तो नींद आने लगेगा, बहुत ही अजीब। पर अब क्या कर रहे हैं कि अल्कोहल के कंटेंट को कम किया जा रहा है, ओके। नाउ देखो, consumption of small quantities of dilute ethanol भी ड्रंकननेस करने लगता है। तो अगर आप अच्छा खासा क्वांटिटी में कर लो तो वो लीथल हो जाता है, वो लीथल हो जाता है, वो it can be lethal. So that's why alcohol, if someone is doing alcohol और taking alcohol, then they are taking in impure form, not in the purest form, otherwise it will be fatal, lethal for them. Okay, now let's come to the next part, that is reactions of ethanol. Ethanol sodium के साथ जब रिएक्ट करेगा तो क्या करेगा, क्या बनेगा, ठीक है। तो इथेनॉल जब सोडियम के साथ रिएक्ट करता है तो वो बनाता है सोडियम इथॉक्साइड। यहाँ पर उसका केमिकल फॉर्मूला आप देख सकते हो, C S three C S two O, यानी एच के जगह पे सिर्फ एन ए है, और एन ए ही नहीं है, एन ए प्लस है, जो कि एन ए का एक कैटायन है, और एच टू हाइड्रोजन, ठीक है। इससे हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होता है। इस रिएक्शन को बस आपको मार्क करके रखना है, clear. Now reaction to give unsaturated hydrocarbon, ठीक है। अब इथेनॉल का अगर हम रिएक्शन करते हैं क्या, कंसंट्रेटेड हॉट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, मतलब उसको एज अ हम कैटलिस्ट मान सकते हैं कि अगर एक्सेस ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड है और हम उसको इथेनॉल को रिएक्ट करते हैं उसके साथ, ठीक है, तो वो क्या होता है, वो डिहाइड्रेट हो जाता है, यानी कि उसके अंदर के जो वाटर के मॉलिक्यूल हैं वो निकल जाते हैं और वो क्या बन जाता है, कौन कह सकता है इसको, ये क्या है, C H two C H two. देखो इसका नोमेनक्लेचर कैसे करते हैं वो मैं आप लोगों को समझाता हूँ। ये सी एच टू में दो, दो कार्बन है और चार हाइड्रोजन है, तो अगर आप इसका नोमेनक्लेचर देखो और जनरल फार्मूला देखो तो यह है C N H two N, यानी ये एक अल्कीन है, और क्योंकि इस पर दो कार्बन है तो ये एक इथीन है, इथीन है, इथीन। इस तरह से ही आपको इसका नाम पता रखना है हमेशा। कोई भी कार्बन ऑर्गेनिक कंपाउंड का नोमेनक्लेचर, उसका नाम इस तरह से पता कर सकते हैं। तो ये इथीन बनाता है और वाटर, ठीक है, वाटर बनता है। तो यहाँ पर concentrated sulphuric acid works as a dehydrating, dehydrating agent, sorry, जो कि वाटर को रिमूव करता है, ये मैंने ऑलरेडी आपको बताया, ठीक है। ये आगे बढ़ते हैं, अब इसमें प्रॉपर्टीज़ ऑफ इथानोइक एसिड में आ जाते हैं। अब हम आते हैं इथानोइक एसिड। इथानॉल के बारे में तो एक जान गए जो कि कॉमन ऑर्गेनिक कंपाउंड था। अब इथानोइक एसिड के बारे में जानते हैं। इथानोइक एसिड जिसको कि हम एसिटिक एसिड कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जानना। इथानोइक एसिड का कॉमन नेम एसिटिक एसिड है, तो ऑब्वियसली कार्बोक्सिलिक एसिड्स के ग्रुप को बिलोंग करता है, ठीक है।
तो विनेगर जब हम इस्तेमाल करते हैं ना घर पे, उसमें सिर्फ पाँच से आठ यानी फाइव से eight percent of acetic acid होता है। ओके, तो आप जानते ही हो विनेगर का क्या क्या यूज़ है, पिकल्स में यूज़ करते हैं उसको, फास्ट फूड्स आजकल जो बनाते हैं चाउमीन वगैरह उसमें यूज़ करते हैं, ठीक है। समझ में आ रही है बात? ओके, देखो melting point of pure ethanoic acid is 290 kelvin, ये केल्विन की बात हो रही है। ओके, तो इसलिए इस ये क्या करता है कि विंटर के टाइम पे कोल्ड क्लाइमेट में ये बहुत जल्दी फ्रीज हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए इससे इसका नाम पड़ा है ग्लेशियल एसिटिक एसिड। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है कि what is a glacial acetic acid, then it's obviously ethanoic acid. Okay, उसे ही ग्लेशियल एसिटिक एसिड कहा जाता है। बात समझ में आ गई होगी आप लोगों को जहाँ तक मुझे लगता है। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। The group of organic compounds called carboxylic acids are obviously characterized by their acidic nature. अब आप जानते हो ना कार्बोक्सिलिक एसिड है तो वो एसिडिक, मतलब कि कार्बोक्सिलिक एसिड है तो वो एसिडिक ही होगा, ठीक है। But carboxylic acids are weak acids, ये हमेशा ध्यान रखना, ठीक है, they are not strong acids. तो इथानोइक एसिड का रिएक्शन क्या होगा, ये one of the most important reaction है in this whole chapter, very important V I, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, इथानोइक एसिड रिएक्ट करता है इथानॉल के साथ और फॉर्म करता है ईस्टर। ये, ये, ये स्ट्रक्चर याद करना आप लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ध्यान से देखना इसमें क्या चल रहा है, ठीक है। समझ में आ रही है बात? चलो, तो ये इथानोइक एसिड और इथानॉल से किस तरह से ईस्टर बन रहा है, ये आप लोगों को अगर समझ में आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, अगर ना आए तो थोड़ा समझने का कोशिश करिएगा कि यहाँ पर OH को रिमूव कर दिया जा रहा है। देखो ये OH जो है यहाँ से हट के, यानी कुल मिला के मैं आपको ये कह देता हूँ, अदरवाइज आप कंफ्यूज हो जाओगे, इन दोनों में से, इन दोनों में से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग होकर वाटर बना दे रहे हैं यहाँ पर, और बाकी कार्बन और हाइड्रोजन अपने में जो है वो सेट होके एक कंपाउंड बनाते हैं, एक हाइड्रोकार्बन बनाते हैं जिसे हम कहते हैं ईस्टर, ठीक है। तो ये बेटर होगा कि आप लोग इसको ध्यान से देख के समझ जाओ, ठीक है। What are esters then, क्यों ईस्टर के बारे में इतना हाइप किया जा रहा है? Esters are sweet smelling substances, तो इन्हें परफ्यूम बनाने में, फ्लेवरिंग एजेंट्स में यूज़ किया जाएगा ऑब्वियसली, ठीक है। समझ में आ गई बात? चलो ठीक है। क्या मैं ईस्टर को दोबारा अल्कोहल और सोडियम सॉल्ट या कार्बोक्सिलिक एसिड बना सकता हूँ? कहने का ये मतलब है कि जहाँ से वो बना है ईस्टर, क्या मैं उसको दोबारा कर सकता हूँ, इस रिएक्शन के रिवर्स कर सकता हूँ? हाँ कर सकता हूँ। अगर मैं सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ ईस्टर को रिएक्ट करूँ तो वो दोबारा आ जाएगा अपने फॉर्म में अल्कोहल में। इसको this reaction is known as saponification, क्योंकि इससे हम सोप बनाते हैं। आ रही है बात समझ में? Which reaction is called saponification?
The reaction that is written here. Okay, sodium hydroxide, ये वाली यहाँ, यहाँ पर, यहाँ पर जो मैं कह रहा हूँ ना, सोडियम हाइड्रोक्साइड से जब हम रिएक्ट करेंगे ईस्टर को तो वो अल्कोहल और सोडियम सॉल्ट बनाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड का, carboxylic acid with sodium salt. इसे सैपोनिफिकेशन कहते हैं क्योंकि सोडियम या पोटासियम सॉल्ट ही तो होता है ना carboxylic. Long chain carboxylic acids with sodium और potassium salts are basically called soaps. तो ये सैपोनिफिकेशन रिएक्शन हुआ। एग्जाम में अगर सैपोनिफिकेशन रिएक्शन आएगा तो क्या करोगे, इसे रिएक्शन को लिखोगे जो कि यहाँ दिया हुआ है, देख रहे हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट, तो इसको ध्यान से देखना अच्छे से, ठीक है। ये रहा ईस्टर। ईस्टर को जब हम एन ए ओ एच से रिएक्ट कर रहे हैं तो बन रहा है हमारा अल्कोहल, और कार्बोक्सिलिक एसिड तो है पर एक सोडियम सॉल्ट भी उसमें लगा हुआ है, करेक्ट। चलो अब बेस के साथ अगर मैं रिएक्ट करता हूँ इथानोइक एसिड को तो क्या होगा, बेस के साथ इथानोइक एसिड को रिएक्ट करने पे देख रहे हो आप सोडियम इथानोएट या सोडियम एसीटेट कहते हैं इसको। ओके, वही बात है कि कार्बोक्सिलिक एसिड का सोडियम सॉल्ट है प्लस वाटर, ठीक, correct. Now so how ethanoic acid react with carbonates and hydrogen carbonates. अब आप जान रहे हैं तो सभी के साथ उस रिएक्शन को जानेंगे ना। तो यहाँ एक एक्टिविटी दिया गया है, ठीक है, इससे आपको ये जानना है कि सोडियम कार्बोनेट और हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ कैसा रिएक्शन होता है। क्लियर, मतलब हम उसको रिएक्ट कर रहे हैं, सीधी सी बात है। कार्बोनेट्स और हाइड्रोजन कार्बोनेट्स के साथ इथानोइक एसिड को, तो क्यों ना डायरेक्ट हम रिएक्शन देख लें। कार्बोनेट और इथानो, कार्बोनेट एंड हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ जब मैं इथानोइक एसिड को रिएक्ट करता हूँ तो वो फॉर्म करता है सेम सोडियम एसीटेट कह सकते हैं plus water plus carbon dioxide. बाद वाले में भी अगर आप देखो तो सेम ही रिएक्शन बनता है, यानी sodium acetate plus water plus carbon dioxide. अगर आप उसको सोडियम कार्बोनेट से रिएक्ट करो तो भी वही रिजल्ट है, हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करो तो भी वही रिजल्ट है, ठीक है। ये बस मार्क करने वाली चीज़ है और कुछ नहीं। How would you distinguish experimentally between an alcohol and carboxylic acid? कैसे पता करो कि भाई एक्सपेरिमेंट से अल्कोहल है कि, कि कार्बोक्सिलिक एसिड है? देखो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करना है, सबसे बड़ा रिएक्शन तो यही है, ठीक है। कहाँ गया वो रिएक्शन आपको बता दूं मैं, हम्म, ये रहा। अल्कोहल को सोडियम से रिएक्ट कर दो तो ये बन जाएगा, ये हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करेगा। पर क्या कार्बोक्सिलिक एसिड को सोडियम से रिएक्ट करो तो क्या बनेगा, पता है आप लोगों को क्या बनने वाला है? कार्बोक्सिलिक एसिड को अगर आप सोडियम से रिएक्ट करते हो तो क्या बनने वाला है, वो तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व नहीं करेगा ना, सीधी सी बात है। तो उससे आप पता कर लोगे experimentally. Okay, what are oxidising agents? Oxidising agent किसे कहते हैं, ये तो बड़ा ही जनरल क्वेश्चन है। Oxidising agent are those agent which oxidizes a particular element, they themselves goes into reduction, उनका खुद का रिडक्शन होता है, ठीक है, कॉमन सी बात है। अब इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है जो कि है सोप्स एंड डिटर्जेंट्स, ठीक है, उस पर आ जाते हैं।
आप लोग जानते हो कि जब भी आप सोप का इस्तेमाल करते हो, आप क्यों करते हो? अगर आपके कपड़े में बहुत गंदगी है, ऑयल है, कुछ भी चीज़ है, तो उसको आप दूर करने के लिए सोप का इस्तेमाल करते हो। ओके, और मैंने ही अभी आप लोगों को थोड़ी देर पहले बताया था कि the molecules of soap are sodium और potassium salts of long chain carboxylic acids, बताया था ना, ठीक है। तो कार्बन जो होता है उसमें कार्बन चेन है ना ये, तो कार्बन चेन जो होता है वो ऑयल से चिपका रहता है, और जो आयोनिक एंड रहता है, जो सोडियम वाला एंड रहता है, वो वाटर से चिपका रहता है। यहाँ पे उसका डायग्राम दिया होगा तो बहुत अच्छी बात है, यहाँ दिया था। देखो जो सोडियम वाला है वो वाटर से चिपका हुआ है, ये गोल वाला पार्ट, और ये जो है हमारा ये जो पूंछ जैसा दिख रहा है ना आप लोगों को, ये पूंछ जैसा जो दिख रहा है ये ऑयल से चिपका हुआ है, क्योंकि ये है कार्बन का चेन है, ठीक है। उनका नाम याद रख लेना, एग्जाम में कई बार आता है। और उस स्ट्रक्चर को जो गोल स्ट्रक्चर दिख रहा था वो मिसल्स कहते हैं, ठीक है। तो एक वो नाम यहाँ दिया होगा शायद, मैं अगर दिया होगा तो बताऊंगा, नहीं दिया होगा तो नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता आप लोग आगे कुछ भी चीज़ एक्स्ट्रा पढ़ो एग्जाम को छोड़, एग्जाम का सिलेबस को छोड़ के। ओके, ये क्या करते हैं, वाटर में एक इमल्सन फॉर्म कर देते हैं। इसके कहने का ये मतलब है कि जब आप खूब धोओगे, अच्छे से निचोड़ोगे उसे, तो जो सोप मिसल है वो डर्ट को बाहर खींच लेगा, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि भाई वो तो ऑयल से चिपके हुए हैं ना, तो वो जो ऑयल से जो पार्ट चिपका हुआ है वो क्या करेगा, ऑयल को खींचते हुए बाहर लेकर आएगा, ठीक है। और आपका पानी के साथ जो सोडियम का पार्ट ये मिला हुआ है ये तो पानी के साथ घुल जाएगा, ये पानी के साथ घुल जाएगा, और ये जो है इसको खींच के ये भी पानी में घोल देगा, और आप जो है वो पानी को बाहर कर देते हो, यानी गंदगी आपका बाहर निकल जाता है, ठीक है। अब वो जो दो एंड थे उनका नाम यहाँ दिया हुआ है। एक एंड जो होता है वो हाइड्रोफिलिक होता है, वाटर से इंटरेक्ट करता है जो कि सोडियम वाला है, और दूसरा एंड जो होता है वो हाइड्रोफोबिक होता है जो कि हाइड्रोकार्बन से इंटरेक्ट करता है, राइट। यानी हाइड्रोकार्बन मतलब क्या, <clears throat> ऑयल, ऑयल से इंटरेक्ट करता है, ठीक है। तो देख रहे हो यहाँ पर क्या हो रहा है, जो हाइड्रोफिलिक एंड है जो ऑयल से इंटरेक्ट करता है, और जो हाइड्रोफोबिक एंड है जो, just a second, just a second बच्चे लोग, एक गड़बड़ है क्या। हाइड्रोफिलिक का मतलब होता है जो पानी से इंटरेक्ट करता है, और हाइड्रोफोबिक मतलब जो पानी से डरता है, यानी ऑब्वियसली वो ऑयल से इंटरेक्ट करेगा। तो यहाँ पर जो हाइड्रोफोबिक एंड है,
हाइड्रोफोबिक एंड है वो बेसिकली ऑयल पे टच होगा, ऑयल पे पुल करेगा, राइट। यहाँ देख रहे हो आप, ये रहा
हमारा हाइड्रोफोबिक एंड, और ये सारा ऑयल से अटैच है देखो, और उसे पुल करने की कोशिश कर रहे हैं। और हमारा जो हाइड्रोफोबिक एंड है वो तो मैंने अभी ऑलरेडी बताया, सॉरी, हाइड्रोफिलिक एंड है, ठीक है, वो कहाँ जाएगा, वो पानी से अटैच होगा। देखो मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कि मेरे स्टूडेंट्स लोग जो है वर्ड्स का रूट जाने, जस्ट अ सेकेंड, तो वर्ड्स का रूट जानना बहुत ज़रूरी है। मैं आप लोगों को एक बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ। फिलिक का मतलब क्या होता है? फिल का मतलब होता है ना, अब जहाँ भी ये फिल वर्ड देखोगे इसका सीधा मतलब ये होता है कि इसका मतलब होगा अफेक्शन, अट्रैक्शन, ठीक है, इसका मतलब होता है अट्रैक्शन, अट्रैक्शन।
ठीक है। और जो फोबिया का मतलब होता है, फोबिया, फोबिक, इसका मतलब होगा जस्ट इसका उल्टा, फियर, वो चीज़ दूर भागेगा। तो अगर आप हाइड्रोफिलिक कहते हो मतलब वो चीज़ जो है वो पानी से और अटैच होगा, फोबिक पानी से डरेगा, उल्टा जाएगा। तो यहाँ हाइड्रोफिलिक क्या होता है? हाइड्रोफिलिक हम उसको कहेंगे जो वाटर से अटैच होगा। हाइड्रोफोबिक जो वाटर से अटैच नहीं होगा तो किससे होगा? ऑयल से होगा। तो वो उसको पुल करते हैं, चाहे वो ग्रीस हो या डर्ट हो, कुछ भी हो, उसको पुल करते हैं और उसको मिक्स कर देते हैं किससे? वाटर से, क्योंकि हाइड्रोफिलिक एंड जिसको खींच लेता है ना वाटर पे। तो ये देखो, ये आपका जो भी गंदगी है यहाँ पे, डर्ट है, वो सीधा वाटर में चला जाता है। और वाटर में जाने के बाद वो ये ऑब्वियसली इसका पोजीशन क्या होगा, इस सेंटर पे वो रहता है ऑयल और डर्ट, और वो फाइनली वाटर में जाके मिक्सअप हो जाता है और हम उस वाटर को रिंस कर देते हैं, फेंक देते हैं, तो हमारा गंदगी भी उसके साथ साथ निकल जाता है। बड़ा ही सिंपल सा प्रोसेस है। <clears throat> तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि why the soap solution appears cloudy, why? Because soap micelles are large enough to scatter light. Okay, light को स्कैटर करते हैं ना वो, <clears throat> लाइट को स्कैटर करेंगे तो ऑब्वियसली वो पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट तो दिखेंगे नहीं, सीधी सी बात है, ये तो नॉर्मल सा फिजिक्स है, ठीक है। इसलिए तो ये भी आप ध्यान रखो कि यार cbse वाले का भरोसा नहीं, कभी भी कुछ भी पूछ सकता है वो ना। कई बार आप लोग ये देखे होंगे कि किसी आप जगह जाते हो, मान लेते हैं कि चलो आप अपने नानी के घर गए या आप कहीं घूमने के लिए गए, किसी होटल में गए अपने फैमिली के साथ, कहीं पर आप टूरिस्ट प्लेसेस में गए, वहाँ किसी होटल में ठहरे हो, तो वहाँ पर आप देखोगे कि आप अगर मतलब कि कपड़े धो रहे हो या नहा रहे हो तो आप देखोगे कि वहाँ पर फोम उस तरह से फॉर्म नहीं होता सूप में जैसे यूजुअली होता है, ठीक है। फोम बहुत कम फॉर्म होता है। क्यों ऐसा होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वो वाटर जो है वो हार्ड है due to presence of calcium and magnesium salts, जो कि मैंने यहाँ अंडरलाइन किया हुआ है, और वही उसी की वजह से हार्डनेस होता है वाटर का। तो <clears throat> इस हार्डनेस को दूर कैसे करें, क्योंकि इससे तो आपका सोप वेस्ट होगा ना, आपको डबल ट्रिपल अमाउंट में सोप यूज़ करना पड़ेगा। तो इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए एक दूसरा क्लास है कंपाउंड्स का, जिसे हम कहते हैं डिटर्जेंट्स, उनको यूज़ किया जाता है as a cleansing agent, right. तो जैसे कि हमारे सोप जो है वो बने होते थे क्या, कार्बोक्सिलिक सॉल्ट्स से, और ये बने होते हैं sodium salts of sulphonic acids और अमोनियम सॉल्ट्स विथ क्लोराइड्स और ब्रोमाइड आयंस, यानी कि ये सल्फोनिक एसिड्स हैं या अमोनियम सॉल्ट्स विथ क्लोराइड्स और ब्रोमाइड्स आयंस। ऑब्वियसली ये कार्बोक्सिलिक सॉल्ट्स तो नहीं है, ठीक है, ठीक है। <clears throat> पर दोनों में कॉमन चीज़ क्या है, both have long hydrocarbon chain, ठीक है। Now the charge end of this compounds do not form insoluble precipitates with the calcium and magnesium ions in hard water, यानी कि जो इस कंपाउंड के चार्ज एंड्स हैं, जैसे उसमें चार्ज एंड था हमारा, एक हाइड्रोफिलिक एक हाइड्रोफोबिक, ये इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट्स नहीं बनाते, <clears throat> ठीक है। मैं कहने का ये मतलब है कि इनको कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस से फ़र्क ही नहीं पड़ता उतना, तो वो हार्ड वाटर में उतने ही अच्छे से काम करते हैं जितना कि वो नॉर्मल वाटर में करेंगे। ये मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ।
ठीक है, करेक्ट। तो इसीलिए कपड़े धोने की चीज़ें हो, शैम्पूज़ हो, ये सब डिटर्जेंट से बनते हैं। और डिटर्जेंट जो होता है ना, वो चीज़ों को, फैब्रिक को बहुत वीक करता है, वो अलग चीज़ है। आपको किसी चीज़ में एडवांटेज मिलेगा तो किसी जगह डिसएडवांटेज भी मिलेगा, ठीक है, ये तो ऐसा होता ही है। <laughs> ओके, अच्छा, इस क्वेश्चन का आंसर आप दे सकते हो, would you be able to check if water is hard by using a detergent? No, we can't be able to check it because detergent will work efficiently in both hard water और soft water, so it will not be a better idea to check the hardness of water through detergent. Clear? People use a variety of methods to wash cloth, clothes. Usually, after adding the soap, they beat the clothes on a stool. Okay, okay, or beat it with a paddle. Correct. Scrub with a brush or mixture is agitated in a washing machine. Why is agitation necessary to get clean clothes? अगर एजिटेशन आप नहीं करते हो तो जो मिसल्स फॉर्म होते हैं वो पुल कैसे करेंगे ऑयल या डर्ट को क्लोथ से? जब तक हम उसे एजिटेट नहीं करेंगे, मूव नहीं करेंगे, तो वो चिपक तो जाएंगे उस ऑयल एंड डर्ट में, बट उसको पुल आउट कैसे करेंगे? So to pull it out from the cloth, the agitation is necessary. Otherwise what will happen? Otherwise dirt will remain in the clothes, it will not go to the water. Okay, correct. So with this, I think the chapter is completed, and if you have any doubt, then you can ask me, okay, in the comment box or through the, in my Telegram channel. Yes. <clears throat> Rest is about the exercises. So I'll just put the solution of all the answers, uh, sorry, questions, not answers. <laughs> Okay, so I'll put solution of all the questions in my Telegram channel. Okay, you can go there and you, you can get answers from there. Okay, so okay, then we'll meet in our next class, or you can also see in the next video. Okay, till then, bye bye. Prepare well for your board exams. Okay, have a nice day.